इंसान खुद की नज़रों में सही होना चाहिए, दुनिया तो भगवान से भी जो है वो दुखी है। और कहने का मतलब है, अगर आप कोई भी काम कर रहे हैं, अगर आपको उस काम करने में प्राउड फील हो रहा है, गर्व महसूस हो रहा है, यानी आप काम बिल्कुल सही कर रहे हैं, दुनिया के बारे में बिल्कुल मत सोचिए। क्लास को स्टार्ट करूंगा उसके पहले बोलूंगा आप सभी को मैं तीन दिन से बता रहा हूं, सोमवार को दोपहर में दो बजे ट्रिग्नोमेट्री यानी त्रिकोणमिति का जो चैप्टर है उसका अगर आपको जीरो भी नहीं आता है ना, तो उसका क्लास आप सभी को मिलेगा। और कोशिश कर रहा हूं छह से सात पार्ट में पूरा त्रिकोणमिति खत्म कर दूं, और जो आज तक आपको समझ में नहीं आया बिल्कुल भी, आप बोलेंगे भैया हर एक डाउट जो है वो क्लियर हो गया है। और इस क्लास का पूरा का पूरा जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या फिर आप टेलीग्राम से या फिर आप हमारे ग्रुप से भी जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। अगर फोन में सर्च मारिएगा success key98, ठीक है। और किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट जो है हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आप फोन के ऊपर हर एक एग्जाम का मॉक टेस्ट दे सकते हैं, या फिर रेलवे हो, बैंक हो या फिर एसएससी हो। वहां से तीन सौ उनचास वाला पैकेज बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ आप आने वाले हर एक एग्जाम का मॉक टेस्ट दे पाएंगे एक साल तक, ठीक है। और आज कवर करेंगे हम सभी 12 अप्रैल के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। तो देखते हैं पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा आईआईटी शाखाओं में से किसने कम लागत वाले वेंटिलेटर, जिसका नाम क्या दिया गया है उस वेंटिलेटर का, उसका नाम दिया गया है आपका प्राण आयु, ठीक है, विकसित की है। और ये ये बनाने वाला कौन सा आईआईटी है, तो वो है आपका आईआईटी रुड़की, ऑप्शन नंबर आपका सी। अगला प्रश्न हमारे सामने है चार वर्षीय, और ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है आज का, क्यों पहले वो सुन लो। यह पहला केस है जहां पर मानव से जानवर तक फैलने वाला कोरोना वायरस, ये पहला केस निकल कर आया है। क्वेश्चन पहले समझ लो आप सभी। चार वर्षीय एक बाघ है जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है आपका नादिया। यह किस शहर में है, और पहले मैं बता दूं यह कौन से चिड़ियाघर में है यह बाघ जिसका नाम नादिया है, यह है आपका ब्रॉन्क्स चिड़ियाघर में, ठीक है। जो यह बाघ जो है वो कोरोना वायरस से जो है इसमें पॉजिटिव पाया गया है और यह पहला जानवर है जिसके अंदर मानव से कोरोना वायरस फैला है, यानी ह्यूमन टू एनिमल, ठीक है। और ये चिड़ियाघर कहां पर है जहां पर यह बाघ रहता है? तो यह चिड़ियाघर है आपका न्यूयॉर्क में, आपका ऑप्शन नंबर ए। इस क्वेश्चन को पहले आप बहुत अच्छे से समझ लो। न्यूयॉर्क में एक चिड़ियाघर है जिसका नाम है आपका ब्रॉन्क्स चिड़ियाघर, ठीक है, जहां पर एक बाघ रहता है चार वर्षीय, जिसका नाम क्या है? नदिया। यह पहला जानवर बन है जिनको जिसके अंदर कोरोना वायरस जो है वो पॉजिटिव पाया गया है, ठीक है। और यह पहला केस है जानवरों का जिसके अंदर जो है वो कोरोना वायरस पाया गया है, ठीक है। याद रखिएगा, क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। चिड़ियाघर का नाम याद रखना, यह चिड़ियाघर कहां पर है? न्यूयॉर्क में, ये याद रखना। कौन सा जानवर पहले हुआ है? बाघ, टाइगर, ये याद रखना। उस बाघ का नाम क्या है? नडिया, ये भी याद रखना। कितने साल का है? चार वर्ष का है, ये भी याद रखना। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है ये वाला। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा नासा का उपग्रह है ना जो ज्वालामुखी और भूकंप की चेतावनी जारी करेगा? यानी ज्वालामुखी और भूकंप आने से पहले जो है अब आपको वार्निंग मिल जाएगा। नासा ने एक ऐसा उपग्रह जो है वो लॉन्च किया है, उसका नाम बताना है और उसका नाम है आपका C I R E S CRIES, option number आपका बी। और इसका फुल फॉर्म भी आप सभी याद रखना, CubeSat imaging radar for earth science, इसका फुल फॉर्म भी आप सभी याद रखिएगा। और आज का पहला प्रश्न आप सभी के लिए यह है कि नासा के एडमिनिस्ट्रेटर कौन है और नासा का जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर है और नासा का गठन कब हुआ था, एस्टेब्लिशमेंट ईयर। ये तीन चीज आपको नासा के बारे में कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला काम है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, इंडियन रेलवे यानी भारतीय रेलवे द्वारा विकसित वेंटिलेटर का क्या नाम दिया गया है? और यह जो वेंटिलेटर बनाया गया है इंडियन रेलवे की तरफ से, यह कहां पर बना है? तो यह बना है आपका कपूरथला रेल कोच फैक्ट्री में। अब यह कहां पर पड़ता है? तो यह पड़ता है आपका पंजाब में। पंजाब में जो इंडियन रेलवे का कोच फैक्ट्री है ना कपूरथला, यहां पर जो है वो वेंटिलेटर विकसित किया गया है इंडियन रेलवे की तरफ से। नाम क्या दिया गया है उस वेंटिलेटर को? तो नाम दिया गया है आपका जीवन, ऑप्शन नंबर आपका ए। और आप सभी को पता है रेल मिनिस्टर कौन है? तो पीयूष गोयल, ये सभी को पता है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय अमेरिकी फर्म है ना, जिसने तीन दशमलव चार हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन टैबलेट दान करने का संकल्प लिया है। बहुत झमेला चल रहा था। आप सभी को पता है कि अमेरिका के जो राष्ट्रपति है डोनाल्ड ट्रंप, वो भारत से अनुरोध कर रहे थे कि हमें ये मेड, जो मेडिसिन है, जो दवाई है, आप सभी जो है वो उपलब्ध करवाइए। और भारत ने इस मेडिसिन के ऊपर जो है वो प्रतिबंध लगाया था, लेकिन अमेरिका के बहुत दबाव देने के बाद भारत जो है अभी यह मेडिसिन जो है वो अमेरिका को देगा, ताकि एक्चुअल में हो क्या रहा है, ये पूरी तरह से ठीक नहीं करेगा कोरोना वायरस। और डॉक्टर के सलाह पर ही ये आप लो, पहले तो आपको ये जागरूक होने का बहुत जरूरी है। ये कहीं ना कहीं कुछ हद तक यह ठीक कर दे रहा है, कुछ हद तक, पूरी तरह से नहीं। यह परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है कोविड नाइनटीन का, पहले आप ये डाउट क्लियर रखना, ठीक है। क्वेश्चन बोला है कौन सा फॉर्म जो है ना वह यह दवाई जो है वो उपलब्ध करवाएगा अमेरिका को, तो वो फॉर्म कौन सा है, तो वो है आपका एमनेला फार्मास्यूटिकल, ऑप्शन नंबर आपका बी। क्वेश्चन को क्लियर रखिएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने, निम्नलिखित में से किसने कोविड नाइनटीन से लड़ने के लिए एक बिलियन डॉलर का दान दिया है? बहुत बड़ी रकम है, और यह दान देने वाले व्यक्ति का नाम है आपका जैक डॉर्से, ऑप्शन नंबर ये, ऑप्शन नंबर सी। अब ये कौन है? तो सीईओ जो है ना, ये सीईओ है किसके? ट्विटर के। और इनके बारे में अभी चर्चा बहुत ज्यादा क्यों हो रहा है, पहले ये सुन लो। सबसे ज्यादा दान तो इनसे भी ज्यादा कुछ लोगों ने दिया है, लेकिन इनकी चर्चा बहुत ज्यादा क्यों हो रही है, पहले ये सुन लो। मान लो अगर किसी इंसान के पास सौ रुपए है ना, तो सौ में वो अट्ठाईस रुपए, यानी आप अनुमान लगाओ अगर किसी इंसान के पास सौ रुपए है तो सौ में अट्ठाईस रुपए जो है वो अपना दान दे दिया किसके लिए? तो कोरोना वायरस से लड़ने के लिए। बहुत बड़ी बात है। अभी तक तो इतना अपने इनकम का 28% तो अभी तक तो किसी ने नहीं दिया है। तो याद रखिएगा जैक डोर्से जो है वो ट्विटर के सीईओ है, इन्होंने वन बिलियन डॉलर का जो है वो दान दिया है, इसीलिए क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, न्यूनतम आईएलओ यानी international level international labour organisation के रिपोर्ट के अनुसार, ताजा रिपोर्ट के अनुसार 2020 में भारत में कितने लोग जो है वो गरीबी पर गरीबी रेखा में प्रवेश करने का अनुमान लगाया गया है?
तो 400 मिलियन लोगों का बहुत बड़ा डाटा है। अगर मैं इसको 400 मिलियन को थोड़ा सा कन्वर्ट कर कर आपको समझाऊं तो इसको आप बोल सकते हो 40 करोड़ लोग, यानी 40 करोड़ जो लोग हैं वो गरीबी में प्रवेश करने के लिए तैयार है एक रिपोर्ट के अनुसार। किसके रिपोर्ट के अनुसार? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार। आप सभी को पता है कोविड 19 में कितना अपना प्रकोप कितनी बुरी तरह से छोड़ा है पूरे विश्व भर में, और इससे भारत भी जूझ रहा है। और कोविड 19 से पहले भी भारत जो है वो बहुत चीज में पिछड़ रहा था, ठीक है, आप सभी को पता है। अगर मैं यहां पर बात करूं, आंसर तो आप सभी को पता चल गया 400 मिलियन यानी 40 करोड़ लोग गरीबी रेखा में जो है प्रवेश करने वाले हैं। अब बात करूं कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर है, तो एग्जाम में काफी बार पूछा गया है। आप क्या बोलेंगे? जेनेवा जो पड़ता है आपका स्विट्जरलैंड में। इसका गठन कब हुआ था? 1919 में। और आईएलओ के सीईओ कौन है? तो उनका नाम है आपका गाई राइडर। ये भी आप सभी याद रखना, इसके सीईओ कौन है? गाई राइडर। गठन कब हुआ था? 1919 में। हेडक्वार्टर कहां पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य ने तालाबंदी यानी लॉकडाउन का जो अवधि चल रहा है इसके दौरान बच्चों को सिखाने के लिए, प्रोत्साहित करने के लिए एक यूट्यूब चैनल शुरू किया है? और ऐसा करने वाला कौन सा राज्य है? तो वो है आपका कर्नाटका, ऑप्शन नंबर आपका बी। कर्नाटका के सीएम कौन है? येदियुरप्पा, सभी को पता है। राज्यपाल वजुभाई वाला। और कैपिटल क्या है? तो वो है आपका बेंगलुरु। अगला प्रश्न हमारे सामने है, फोर्ब्स की 2020 की सूची के अनुसार दुनिया भर में शीर्ष अरबपतियों की सूची में शीर्ष पर रहने वाले पहले भारतीय अरबपति कौन बन गए हैं? तो पहले भारतीय अरबपति जो बन गए हैं, अभी जो नया ताजा रिपोर्ट आया है फोर्ब्स का 2020 का सूची, उसमें भारत में नंबर वन पर मुकेश अंबानी है, ऑप्शन नंबर बी। और पूरे विश्व भर में इनका रैंक कितने पर है? तो 17 नंबर पर है। और एक नंबर पर कौन है पूरे विश्व भर में? तो अमेजन के जो मालिक है जेफ बेजोस, वो टॉप पर दोबारा से आ गए हैं। हालांकि जेफ बेजोस और बिल गेट्स में आगे और पीछे एक और दो नंबर पर लड़ाई चल रही है। अभी जेफ बेजोस, जेफ बेजोस जो है वो फिर से नंबर वन पर आ गए। और इंडिया से नंबर वन पर कौन है? मुकेश अंबानी। और विश्व भर में मुकेश अंबानी का रैंक क्या है? 17 नंबर पर है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सरकार ने कोविड 19 का मुकाबला करने के लिए सभी फ्रंटलाइन हेल्थ केयर पेशेवरों यानी जितने भी स्टाफ है जो हेल्थ केयर से जुड़े हुए उनके उनके लिए जो है ना एक मंच शुरू किया है जहां से वो हर एक चीज सीख सकते हैं ताकि कोविड 19 से वो कैसे लड़ सकते हैं, कैसे बचने का उपाय, ताकि वो दूसरे को कैसे बचा सके, हर एक चीज वहां पर उनको सिखाई जाएगी जितने भी फ्रंटलाइन हेल्थ केयर लोग हैं। तो कौन सा मंच लॉन्च किया गया है? आई गॉट, ऑप्शन नंबर आपका ए। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, महामारी के कारण बंद किए गए 16,500 कर्मचारियों को किस एयरलाइंस ने वापस लाने का फैसला किया है? बहुत अच्छा स्टेप है। एक्चुअल में क्या है, अभी इस महामारी में जो लोग बेरोजगार हो गए, घर कैसे चल रहा है वो तो वही लोग पर बीत रहा होगा, तो समझ रहे होंगे। लेकिन कौन सा ऐसा एयरलाइंस है ना जिसने क्या डिसाइड किया है कि जितने भी 16,500 कर्मचारियों को उन्होंने निकाला था उनको दोबारा काम पर रख लिया गया है। और ऐसा करने वाला कौन सा एयरलाइंस है? तो वो है आपका एयर कनाडा, ऑप्शन नंबर आपका बी। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कब का? 12 अप्रैल का। इसका पूरा पीडीएफ का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मंडे दोपहर में 2 बजे वीडियो। बेस्ट ऑफ लक। ट्रिगो इस बार पूरा अच्छे से सीखना है। बाकी सभी को गुड मॉर्निंग, अपना ख्याल रखना, अपने साथ साथ अपने मम्मी पापा का ख्याल रखिएगा, ठीक है। सो सभी को good morning, have a great Sunday.